बश्पन में आपने परियों या फरिष्टों की कई कहानिया सुनी होंगी और ये कलपना भी की होगी कि काश कोई फरिष्टा या परी आपको मिल जाए और आपकी मन मुराद पुरी हो जाए आपकी विश्फ फुल्फिल हो जाए आपकी सारी इच्छाएं पूरी हो जाए तो चलिए मिलवाते हैं आपको उन एंजल्स परियों या देवदूतों से जो आपकी मन मुराद पुरा कर सकते है आपकी सारी इच्छाएं पूरी कर सकते है एंजल परी या पंखो वाले देबदू हमारे और ईश्वर के बीच एक मेसेंजर होते हैं संदेश वाहक होते हैं जो एक जरिया होते हैं संसार और ईश्वर के बीच में लव रिलेशनशिप्स, हेल्थ, मनी प्रॉब्लम्स, चालेंज़स, करियर, स्टडीज कोई भी ऐसा छेत्र रोज मर्रा की जिन्दगी में भी आने वाले चालेंज़स को हल करने के लिए ये आर्केंजल्स हमेशा तयार रहते हैं तो कौन सा आर्केंजल्स हमें कहा मदद करेंगे और किनको हमें पुकारना है आज के इस वीडियो में हम वो ही आपको दिखाने जा रहे हैं आज का ये वीडियो आर्केंजल्स पे ही अधारित है अलग-अलग आर्केंजल्स कैसे हमारी मदद करते हैं किस समस्या में हम किस एंजल को पुकार सकते हैं। स्वभाव से ये एंजल बड़े ही दयालू होते हैं और वे हमेशा चाहते हैं कि हमारी सहायता करें। वे सिर्फ हमारी ही पुकार की प्रतिक्षा करते हैं। जब हम उनसे सहायता मांगते हैं तो वे हमारी सहायता अवश्य करते हैं। क्योंकि वे सदेव हमारी मदद के लिए ही तो आतुर रहते हैं। एंजल थेरपी यानि कि एक ऐसी पद्धिती जिसमें एंजल्स, फरिष्टे या कहलेजिए देवदूद हमारी मदद करते हैं, हमारी समस्याओं का निदान करते हैं आप अपनी किसी भी तरहा की समस्याओं को हल करने के लिए एंजल्स को पुकार सकते हैं, उन्हें अपनी समस्याओं बता सकते हैं, और देखिए चटपट आपकी समस्याओं हल हो जाएगी ये थेरपी बड़ी ही सटीक है और कारगर काम करती है करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं झाल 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 इन आर्केंजल्स से हमें काम कैसे लेना है इन्हें कैसे मदद के लिए पुकारना है इनका आवान कैसे करना है ये सब सीखने के लिए आपको एंजल हीलिंग का कोर्स करना पड़ेगा जिसके की डिटेल्स यहां है अगर आप सीखना चाते हैं तो आप मुझे यानि की आपकी अपनी सोल में चबाना को कॉंटेक्ट कर सकते हैं वाट्सप पे 9818130040 वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना ना बुलिएगा और लाइक शेर तो बनता ही है कीप कनेक्टट गॉड ब्लेस यो थैंक यू